हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है sandar math पर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग परिमेय संख्याओं का गुना और भाग करना सीखेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग गुना करना सीखेंगे, पहले दो अंकों का, फिर तीन अंकों का, उसके बाद भाग करना सीखेंगे दो अंकों का, उसके बाद तीन अंकों का, और उसके बाद भाग और गुना एक साथ करना सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग परिमेय संख्याओं का गुना करना सीखते हैं। तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि परिमेय संख्या हम लोग कहते किसको हैं। किसी भी भिन्न को हम लोग परिमेय संख्या कहते हैं, बस उसका नीचे जीरो नहीं होना चाहिए। जैसे ये वाला एक भिन्न है तो इसको हम लोग परिमेय संख्या बोलेंगे, ये भी एक भिन्न है, इसको हम लोग परिमेय संख्या बोलेंगे। चलिए तो कैसे सॉल्व करते हैं उसके लिए देखिए आप, सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि संख्या आपस में कट रहा है या नहीं कट रहा है। तो काटने का नियम क्या है, आपका ऊपर नीचे कटेगा और क्रॉस में कटेगा, यानी ये इसके साथ और ये इसके साथ कट सकता है। तो देखिए हम लोग काट पहले काटते हैं। देखिए चार कट पहाड़ा में कटेगा, चार दूनी आठ और चार तिया बारह, ये कट गया। और देखिए तीन का पहाड़ा में कटेगा ये वाला, तीन कम तीन और तीन सत्ते इक्कीस, सात में कट गया। और देखिए कोई संख्या आपस में कट रहा है तो नहीं कट रहा है, तो ऊपर में कितना बचा हुआ है, नौ बचा हुआ है, यहाँ एक, तो नौ एक के नौ आएगा यहाँ पे, और ये दो सत्ते चौदह, इस तरीके से हम लोग का उसका आंसर आ जाएगा। चलिए हम लोग तीन भिन्न का करते हैं, इसमें वही चीज़ करेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि कोई संख्या आपस में कट रहा है या फिर नहीं कट रहा है। तो देखिए इसमें भी काटते हैं, तो कौन वाला कटेगा, देखिए ये छः से ये छः कट जाएगा, और उसके बाद सात से कटेगा, सात एक कम सात और सात दूनी चौदह, काट लिया हम लोग। अब देखिए ये भी कटेगा, पाँच का पहाड़ा में पाँच तिया पंद्रह और पाँच दूनी दस, और कोई संख्या तो आपस में नहीं कट रहा है, तो ऊपर हम लोग बचा क्या है, तीन एक कम तीन गुना करके लिखेंगे, और नीचे दो दूनी चार, तो हम लोग का जो आंसर आ गया वो कितना आया, तीन बटा चार आ गया। इस तरह से हम लोग भिन्न का गुना करते हैं। चलिए अब हम लोग भिन्न का भाग करते हैं। तो भिन्न का भाग में क्या करते हैं, तो पहला वाला जो भिन्न होता है उसको वैसे रखते हैं, यानी आठ बटा चौदह ही लिखेंगे, और जो भागा का चिन्ह है उसको हम लोग गुना में बदल देंगे। ठीक है, भागा था, अब हम लोग गुना में बदल दिए, और उसके बाद जो अगला वाला भिन्न होता है उसको हम लोग पलट देते हैं, यानी दस बटा इक्कीस है, इसको हम लोग इक्कीस बटा दस लिखेंगे। ठीक है, अब हम लोग जैसे हम लोग गुना वाला किए थे वैसे ही करेंगे। सबसे पहले देखेंगे कोई संख्या आपस में कट रहा है या नहीं। तो देखिए सात का बारह में काटते हैं, तो सात दूनी चौदह और ये सात तिया इक्कीस, ये कट गया। इसको देखिए दो का पहाड़ा में काटते हैं, तो दो दूनी दो चौके आठ और दो पच्चे दस, ये भी कट गया। अब देखिए दो से ही चार कटेगा, दो दूनी चार, तो हम लोग का बचा क्या, ऊपर बचा है तीन गुना दो, यानी छः, और नीचे बचा है सिर्फ पाँच, तो यहाँ लिखेंगे पाँच। तो हमको आंसर कितना आ गया, छः बटा पाँच। इस तरीके से हम लोग भाग वाला करते हैं। चलिए अब हम लोग तीन भिन्न का भाग करना सीखते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, पहला वाला भिन्न लिखेंगे यानी छः बटा चार। उसके बाद जो भागा का चिन्ह है उसको हम लोग गुना में बदल देंगे और संख्या को पलट देंगे, यानी तीन तीन बटा आठ को हम लोग क्या लिखेंगे, आठ बटा तीन लिखेंगे। उसके बाद फिर भागा का चिन्ह है उसको हम लोग गुना में बदल देंगे और उसको भी पलट देंगे, यानी सात बटा पाँच लिखेंगे। ठीक है, अब देखेंगे कोई, कोई संख्या आपस में कट रहा है या नहीं। तो देखिए चार से कटेगा आठ, चार दूनी आठ, ये कट गया। अब देखिए तीन से कटेगा छः, तीन दूनी छः, और कोई संख्या आपस में नहीं कट रहा है, तो ऊपर का हम लोग गुना करके लिखेंगे। तो ये देखिए दो दूनी चार और चार सत्ते अट्ठाईस, तो ये आ जाएगा अट्ठाईस बटा नीचे क्या बचा हुआ पाँच, तो नीचे आएगा पाँच। इस तरीके से इसका आंसर आएगा। चलिए अब हम लोग एक ऐसा क्वेश्चन लेते हैं जिसमें भाग और गुना दोनों ही है, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले आपको यह ध्यान देना है कि भाग या गुना दोनों रहेगा, तो सबसे पहले हम लोग भाग को सॉल्व करेंगे। तो इसमें देखिए भाग है, तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं, पहला वाला जो भिन्न होता है उसको वैसे लिखते हैं और भाग के जगह हम लोग गुना का चिन्ह देते हैं और भिन्न को बदल देते हैं, यानी चौबीस बटा पंद्रह लिखेंगे। चलिए और बाकी जैसा वैसे लिखेंगे, गुना नौ बटा आठ। अब ये देखिए ऊपर वाला जैसा हो गया, तीनों गुना में है। अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले देखेंगे कितना में कट रहा है, तो पाँच तिया पंद्रह, ये कट गया। अब देखिए आठ से चौबीस कटेगा, आठ तिया चौबीस, ये भी कट गया। और देखिए तीन से तीन कट गया, और कोई संख्या कटेगा तो ये देखिए बारह नीचे है, यहाँ पे तीन है, तो तीन का पहाड़ा में कटेगा, तीन तिया नौ और तीन चौके बारह, और कोई नहीं कटेगा। तो हम लोग का जो आंसर है वो आ गया ऊपर में तीन और नीचे चार, ये आ गया। तो इस तरीके से हम लोग परिमेय संख्याओं का गुणा और भाग करते हैं। आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर समझ में आ गया होगा तो इसका आप मुझे आंसर कमेंट करके बताइएगा, और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.